हेलो स्टुडेंट्स आज हम लोग बात करेंगे टाइपस ओफ सी इंस्ट्रक्शन की देखिए अभी जैसे प्रिछले वीडियो लेक्टर में हम लोगों ने सी का प्रोग्राम बना लिया था तो एक बेसिक हमने आपको फॉर्मेट बना दिया है तो आप छोटे-छोटे प्रो इंस्ट्रक्शन्स ठीक चलिए मैं यह कह रहा था किसी प्रोग्रामिंग लेंग्वेज को सीखने का जो बेस तरीका होता क्या होता है कि आप जैसे आपने छोटा प्रोग्राम बनाया सीखा जैसे अभी तक आप लोग ने पढ़ा हुआ है या जैसे हमने पिछले वीडियो सेलरी दी हुई है और उसका डियर्नेस एलाउंस और हाउसरेंट एलाउंस कल्कुलेट करके ग्रॉस सेलरी कितनी आएगी इसको निकालने का प्रोग्राम बताए था अब उसमें क्या कीजिए कि अब आगे आगे आनवर्ड्स आप जो भी चीज़े नई पढ़ते जाएंगे आप वो मोडिफिकेशन उसी प्रोग्राम में करते चलिए तो आपको सीखने में और समझने में आसानी रहेगी अगर आप नया प्रोग्राम भी बना के चलते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन एक अच्छा और एजी प्रैक्टिस है कि एक छोटा सी प्रोग्राम बन अग्या आप प्रोग्राम की बात करें तो हमें मालू मैं कि कोई भी प्रोग्राम जो है प्रोग्राम क्या होता है प्रोग्राम सेट आफ इंस्ट्रक्शन different तरह के जो instructions हम लिखते है उनी के set को हम क्या बोलते है program बोलते है ठीक है अब इसका मतलब क्या होता है कि the program behaves as per the instruction that we give in it मतलब जो जैसा हम instruction देते हैं वैसे ही वो program काम करता है different instructions are used to achieve different tasks ठीक है अलग-अलग target को achieve करने के लिए हमको अलग-अलग instruction देना पड़ता है तो अगर हम पहले इसमें बात करें कि c के अंदर instruction जो होती है वो अगर हम बात करें types of instruction की कि c language में कितने type की instruction use होती है तो इसको अगर हम broadly classify करें तो इसको हम तीन categories में divide कर सकते हैं दिजे एक दो और यह हो गया तीन एक तो होता है type declaration instruction ताइब कर डिक्लेरेशन इंस्ट्रक्शन थीक है सेकेंड जो होता है सेकेंड होता है इसको आप हम सेकेंड होता है वो होता अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शन अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शन और जो थर्ड टाइप होता है वो होता है कंट्रोल इंस्ट्रक्शन थर्ड टाइप इस उसके टाइप को बताता है मतलब क्या हुआ कि इस इंस्ट्रक्शन यूज्ट्र टाइप और वेरेबिल यूज दिने सी प्रोग्राम जो हम वेरेबिल अपने यूज कर रहे हैं जैसे हमने अपने पिछले वाले प्रोग्राम में क्या ली तो बीएस वेरेबिल रही था उसको हमने क्या टिक्लेर किया था इंटीजर ऐसे किया था आप ऐसे ही हमने डीए और एचारे कर रहे थे तो डी ये और एच आर ये जो मिल से और ग्रॉस से लिए इन तीनों को हमने क्या डिकलेर किया था float, मतलब float तो जो भी variable प्रोग्राम में use होने है वो किस type के हैं तो उसका type हम यहाँ पे declare करते हैं तो इस तरह की instruction को बोलते है type declaration instruction ठीक, अब आजाएए arithmetic instruction arithmetic instruction क्या करता है कि this instruction is used to perform arithmetic operations on constants and variable तो यह instruction क्या करता है यह arithmetic operations परफॉर्म करता है जैसे परफवर्म करता है यज और आध यह कर रहा है शुक्रिट ने जर खने शंद सेल्डी प्लस डीए प्लस है शरी गरॉस सेल्डी को कलेकुलेट कर रहा है जो की सम है किसका बैसिक सेल्डी और अचारे तो इस तरह के जो अर्थमेटिक operation perform होते हैं that type of instruction is called arithmetic instruction अब आप आजाईए third type पे control instruction ये क्या करती है this instruction is used to control the sequence of execution of various statement in a c program तो ये ये आपको समझना पड़ेगा भी आगे example आईए तो clear हो जाएगा sequence of instruction execution कौन से instruction किसके बाद execute होगी उसको ये control instruction करता है जैसे अभी आगे आपका आगे आपका आगे आप इस्टेंटमेंट पढ़ेंगे गोटू पढ़ेंगे वो सब control instruction है तो ये तीन तरह के instruction c language में broadly आप classify कर सकते हैं c language instruction को इन तीन कटेग्रीज में ठीक है अब इसके बाद बात आती है कि कि टाइप declaration statement में क्या होता है तो नाव भी स्टार्ट विट टाइप declaration statement टाइप इस्टेटमेंट्स या statement कह लिए चाहे इसको आप instruction भी कह सकते हैं इस्टेशन इसे क्या होता है कि एन वे यूज़िड इन दे प्रोग्राम मस्ट भी डिकलेर्ड बिफुड इस्टेटमेंट्स अध्लब आप प्रोग्राम में कोई भी वेरेविल यूज़िड रहे हैं तो उसके पहले आपको डिकलेर करना पूरेगा अगर आप पहले नहीं declare करेंगे तो वो error दिखा देगा ठीक है तो जैसे अभी हमने पिछले प्रोग्राम की example ली थी हमने integer declare किया था किसको basic salary को flow declare किया था हमने किसको da को hra को gross salary को ठीक तो अगर यह statement के बगएर अगर हम basic salary को input कराएंगे तो वो error देदेगा क्योंकि वो जाने का नहीं कि bs क्या है तो इसलिए कोई भी वेरेविल अगर प्रोग्राम में यूज होना है तो पहले उसको आपको इस तरह उसका type declare करना होगा ठीक है अब इसके बाद क्या होता है कि इसमें कई variation होते हैं अब वन बाई आप इसको इनमें जो different type होते हैं मतलब कैसे कैसे हम दे सकते हैं इसको type declaration instruction को वह आप समझे जैसे पहला केस हम लेते हैं तो मालीजे हमने कहा कि वाइल declaring the type of variable we can also initialize it as ठीक है तो इसमें मतलब हमने कहा कि मालीजे हमने यह declare किया यहां पर तो हमने कहा integer basic salary हमने किया और इसी के साथ इसी के साथ जैसे हमने वहां keyboard किया था इन्पुट से keyboard किया था 4,000 रुपए यहीं पर हमने इसको declare कर दिया कि फूर्थ होगे यह हम इस तरह ही declare कर सकते हैं तो इसमें क्या होगा कि हमने यह भी declare कर दिया कि बीएस वेरेबिल जो है वह इंटीजर टाइप है और साथी साथ हमने उसको साथी साथ हमने उसको value भी assign कर दी कितनी 4,000 तो इस तरह से भी आप declare कर सकते हैं ठीक मतलब while declaring you can also initialize the variable ठीक अब second type आ जाईए the order in which we define the variable is sometimes important sometimes not मतलब क्या हुआ कि जैसे अभी अपने प्रोग्राम को हम लेके चल रहा है उसी को आप लेके example समझते चलिए जैसे हमने कहा कि हमने integer declare किया पहले basic salary उसके बाद हमने declare किया है या da hra और gross salary ऐसे हमने declare किया था तो पहले ये declare करेंगे फिर ये declare करेंगे या हम किसी को कभी भी declare कर सकते हैं ये कभी-कभी तो matter करता है और कभी-कभी नहीं करता है मतलब क्या हुआ इसका मतलब ये हुआ कि जैसे बाली suppose कीजिए आपने ये declare किया इस तरह ठीक तो ये तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अब मान लिजे आपने इसकी बजाए से इसकी जगा मान लिजे आपने पहले ये declare किया कि float और आपने लिग दिया यहाँ पे say da equal to 0.4 into basic salary समझ रहा है और basic salary इसके पहले आपने declare नहीं किया है ठीक है तो फिर ये matter करता है मतलब ये error देदेगा तो यह आपको देखना पड़ेगा या program किस तरह बना रहा है कि जिस भी variable की जरूरत है या जिस जो भी variable जैसे इस statement में da तो आप declare कर रहा है ठीक है लेकिन bs को आप use कर रहा है न और bs अगर इसके पहले यहां पे नहीं defined है तो फिर यह गलत हो जाएगा error देदेगा तो जिस भी variable का इस्तेमाल होने जा रहा है वो variable already declared होना चाहिए में आपको जो ध्यान रखने वाली चीज है वो यह है और तीसरा जो है इसमें consider करने वाली चीज वो यह है कि जैसे अगर माली जब आपने कहा कि suppose कीजे इसमें example ऐसे सोल लिए आपने integer declare किया a, b, c, d यह चार integer आपने declare कर दिये और उसके बाद आपने initialize किया किसाब a equal to b equal to c equal to d equal to 10 इसलिए इक्वल टू नहीं होता है अभी आगया आप operator पढ़ेंगे इसलिए आदमी इक्वल टू बोलता है इसलिए assignment operator इसलिए assignment operator यह क्या करता है जब भी आप ऐसे d equal to 10 आप लिखा तो 10 की value इसमें डाल देगा जैसे आपने लिखा z equal to 5 यह equal to तो चुकि हम लोगी mathematics वाली habit है इसलिए बोलते है अधर्वाइस इसका मतलब यह हुआ इस 5 को z में assign कर दो तो this is called assignment operator अभी आगया operator पढ़ेंगे हम लोग तो दुबारा यह चीज आएगी ठीक तो यह आपने इस तरह कर declare किया हुआ पहले आपने चारो variable declare कर दिये यहाँ पर और तब आपने value assign की यह ठीक है लेकिन अगर आपने क्या किया आपने एक साथ ही कर दिया आपने का integer A B C D 10 ऐसे अगर आपने declare किया ठीक है तो इसमें क्या होगा कि यह गलत हो जाएगा क्यों गलत हो जाएगा इसलिए कि आपने A को क्या assign किया है B जबकि B की value पता नहीं है B को क्या assign किया है C C की value पता नहीं है C को क्या assign किया है D D की value अभी पता नहीं है ठीक तो यह काम पहले हो जाएगा उसके बाद ही यह काम आप कर सकते हैं तो यही सब छोटी-छोटी error आत कोई प्राब्लम नहीं आएगी सी प्रोग्रामिंग करने में अगर वीडियो कौंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को शेर कीजिए लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को आन कर दीजिए ताकि नेक्स वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको तुरन मिल जाए थैंक यू